T20 world cup 2021 के Super 12 के पहले मैच में Australia ने कम स्कोर वाले रोमांचक मैच में दक्षिण अफ्रीका को पाँच विकेट से हरा दिया। Australia के कैप्टन एरोन फिंच ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। और अगर प्लेइंग इलेवन की बात करें तो Australia की Aaron Finch captain David Warner, Mitchell Marsh, Glenn Maxwell, Steve Smith, Marcus Stoinis, Matthew Wade wicketkeeper, Pat Cummins, Mitchell Starc, Adam Zampa और जोश हेजलवुड Australia की तरफ से खेलने उतरे। और South Africa की playing eleven Quinton de Kock wicketkeeper, Temba Bavuma captain, Aiden Markram, van der Dussen, David Miller, Heinrich Klaasen, Dwaine Pretorius, Keshav Maharaj, Kagiso Rabada, Anrich Nortje, Tabraiz Shamsi South Africa की तरफ से खेलने उतरे। हालांकि South Africa की शुरुआत बेहद ही खराब रही। उनके ओपनिंग जोड़ी क्विंटन डीकॉक और टेम्बा बवुमा बहुत जल्दी आउट हो गए। पावर प्ले के अंदर ही उनके तीन विकेट गिर गए और पांचवें ओवर में स्कोर तीन विकेट पर तेईस रन हो गया। टेम्बा बवुमा बारह, क्विंटन डीकॉक सात और रसी वैन डर डुसेन सिर्फ दो रन बनाकर आउट हो गए। आठवें ओवर में छियालीस रन के स्कोर पर हेनरिक क्लासेन भी तेरह रन बनाकर आउट हो गए। यहां से एडन मार्करम ने डेविड मिलर के साथ टीम को संभालने की कोशिश की और पांचवें विकेट के लिए चौंतीस रन जोड़े। डेविड मिलर अठारह गेंद में सोलह रन बनाकर चौदहवें ओवर में एडम जैम्पा के हाथों अस्सी रन के स्कोर पर आउट हो गए और बयासी रन के स्कोर पर ड्वेन प्रेटोरियस एक रन बनाकर आउट हो गए। पंद्रहवें ओवर में तिरासी रन के स्कोर पर केशव महाराज भी बिना खाता खोले रन आउट हो गए। अठारहवें ओवर में दक्षिण अफ्रीका ने सौ रन का आंकड़ा पार किया, लेकिन उसी ओवर की पहली गेंद पर एडन मार्करम अंठानवे रन के स्कोर पर आउट हो गए। उन्होंने छत्तीस गेंदों में चालीस रनों की शानदार पारी खेली। कगिसो रबाडा ने तेईस गेंदों में बीस रन की नाबाद पारी खेलकर टीम को एक सौ बीस के करीब पहुंचाया। Australia की तरफ से मिचेल स्टार्क, जोश हेजलवुड और एडम जैम्पा ने दो दो एवं ग्लेन मैक्सवेल और पैट कमिंस ने एक एक विकेट लिया। छोटे टारगेट के जवाब में Australia की शुरुआत भी बेहद ही खराब रही। पावर प्ले के अंदर उन्होंने दोनों ओपनर खो दिए। दूसरे ओवर में चार रन के स्कोर पर एरोन फिंच और पांचवें ओवर में बीस रन के स्कोर पर डेविड वार्नर आउट हो गए। हालांकि डेविड वार्नर को शुरुआत अच्छी मिली थी, वह चौदह रन बनाकर आउट हुए। आठवें ओवर में अड़तीस रन के स्कोर पर मिचेल मार्श भी ग्यारह रन बनाकर आउट हो गए और Australia को तीसरा झटका लगा। हालांकि यहां से स्टीव स्मिथ और ग्लेन मैक्सवेल ने चौथे विकेट के लिए बयालीस रनों की साझेदारी की और टीम को संभालने की कोशिश की, लेकिन पंद्रहवें ओवर में अस्सी रन के स्कोर पर स्मिथ और सोलहवें ओवर में इक्यासी रन के स्कोर पर ग्लेन मैक्सवेल आउट हो गए। स्टीव स्मिथ चौंतीस गेंदों में पैंतीस रन और ग्लेन मैक्सवेल इक्कीस गेंदों में अठारह रन बनाकर आउट हुए। इसके बाद मैथ्यू वेड और मार्कस स्टोइनिस ने टीम को अठारहवें ओवर में सौ रन के स्कोर पर पहुंचाया और उसके बाद दोनों ने मिलकर टीम को दो गेंद शेष रहते हुए जीत दिला दी। दक्षिण अफ्रीका की तरफ से एनरिक नोकिया ने दो और कगिसो रबाडा, तबरेज़ शम्सी एवं केशव महाराज ने एक एक विकेट लिया। और Australia की तरफ से मैथ्यू वेड ने 10 गेंदों में 15 रन और मार्कस स्टोनिस ने 16 गेंदों में 24 रनों की पारी खेली। ग्रुप ए में Australia का अगला मुकाबला 28 अक्टूबर को श्रीलंका के खिलाफ होगा। वहीं दक्षिण अफ्रीका का अगला मुकाबला 16 अक्टूबर को वेस्टइंडीज के खिलाफ होगा। और अब ये देखना होगा कि ये दोनों टीमें आगे कैसा प्रदर्शन करती हैं। तो यह वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।